दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा प्रदेश के अंदर चुनाव के बाद में एक नई प्रकार की राजनीति लगातार चल रही है। वो नई प्रकार की राजनीति है कांग्रेस के अंदर, और वो राजनीति ऐसी है कि जिसके अंदर दोषारोपण के बाद अब अगले चरण पर, अगले कदम पर, अगला कदम कौन सा होगा, इस पर लोगों की नज़रें जानी शुरू हुई हैं। दरअसल पिछले दिनों एक पत्र जारी हुआ कांग्रेस पार्टी की तरफ से। वो पत्र था महाराष्ट्र और झारखंड के अंदर जो स्टार प्रचारक होंगे, यानी कि स्टार कैंपेनर होंगे, चुनाव प्रचार करेंगे कांग्रेस की तरफ से, उनकी सूची का। ऐसी सूची पर हमेशा जो दस्तखत हुआ करते हैं, जो हस्ताक्षर हुआ करते हैं, वे कांग्रेस के संगठनात्मक महासचिव के हुआ करते हैं, जो इस समय के सी वेणुगोपाल जिसकी ड्यूटी संभाले हुए हैं। उस पत्र पर जो अभी हाल ही में जारी हुआ महाराष्ट्र और झारखंड के स्टार कैंपेनर्स का, उस पत्र पर हस्ताक्षर जो हुए हैं, उस चिट्ठी पर जो मजमून पर जो हस्ताक्षर हुए हैं, वो कुमारी सैलजा के हैं। कुमारी सैलजा हरियाणा प्रदेश कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष और इस समय एआईसीसी की अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की राष्ट्रीय महासचिव और इसके साथ साथ हरियाणा के सिरसा की लोकसभा सदस्य सांसद कुमारी सैलजा। जब कुमारी सैलजा का नाम आप लेते हैं, कुमारी सैलजा की बात करते हैं, तो फिर एक चेहरा सामने आता है, हरियाणा और देश का एक बड़ा दलित चेहरा, दलित राजनीति का एक बड़ा फेस, जिसे कि कांग्रेस के अंदर कभी आगे कभी पीछे, कभी ऊपर कभी नीचे किया जाता रहा। कुमारी सैलजा जो हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भी रही, जिन्होंने कई बार दावा किया, कई बार कहा कि वे वेटिंग सीएम है, मुख्यमंत्री पद की रेस में वो भी हैं। कुमारी सैलजा जो विधानसभा चुनाव लड़ना चाहती थी, जिनको विधानसभा चुनाव लड़ने से रोक दिया गया। कुमारी सैलजा जिनके लिए चुनाव के दौरान कांग्रेस की सभाओं के अंदर अनेक प्रकार की ऐसी बातें भी सामने आई जो अशोभनीय हैं, असहनीय हैं। और अब कुमारी सैलजा के बारे में मैंने जो आपको बताया कि एक चिट्ठी। दोस्तों, जब से हरियाणा प्रदेश के चुनाव हुए, हालांकि इस समय चुनाव चल रहा है, चुनाव इस समय चल रहा है झारखंड का और महाराष्ट्र का, इसके साथ साथ चुनाव उत्तर प्रदेश में विधानसभा के उपचुनाव हैं, इसके साथ साथ मध्य प्रदेश के अंदर उपचुनाव हैं, पंजाब में उपचुनाव हैं, बंगाल में उपचुनाव हैं, कई स्थानों पर उपचुनाव भी हो रहे हैं, लेकिन मुख्य जो चुनाव हैं वो महाराष्ट्र और झारखंड के हो रहे हैं। दोनों राज्यों के अंदर एनडीए और यू, एनडीए और इंडिया, यूपीए कहना चाह रहा था, यूपीए तो अब इंडिया बन चुका है, इंडिया अलायंस है जो, इन दोनों गठबंधनों के अंदर बहुत कांटे की भिड़ंत है, झारखंड में भी और महाराष्ट्र में भी। और हरियाणा का जिक्र मैंने आपसे इसलिए किया था कि हरियाणा का जो विधानसभा चुनाव हुआ पाँच अक्टूबर को, जिसकी मतगणना आठ अक्टूबर को हुई, जिस चुनाव को लेकर कांग्रेस बहुत आशान्वित थी, जिस चुनाव को लेकर कांग्रेस के मानो बल्लियां उछल रही थी कि हरियाणा प्रदेश में उनकी सरकार बनना तय है, लेकिन आठ अक्टूबर को जब चुनाव परिणाम आए तो उनके सारे जो अरमान थे, अगर मैं बॉलीवुड का जो गाना गा दूं कि दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, तो कांग्रेस के नेताओं के सारे अरमान वो बह गए। और उसके बाद बात चल पड़ी कि क्या कांग्रेस के अंदर अब नए सिरे से कोई नए बदलाव यानी कि कंप्लीट ओवरहॉलिंग की ज़रूरत है, क्या इस प्रकार का कुछ हो सकता है? यानी कि कांग्रेस का जो राष्ट्रीय नेतृत्व है, मल्लिकार्जुन खड़गे, इनके साथ में राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा, क्या कांग्रेस के अंदर और खासकर हरियाणा कांग्रेस के अंदर किसी बड़े ऑपरेशन को अब मूर्त रूप देने की तैयारी में है? बात चल पड़ी कि क्या हरियाणा कांग्रेस का एक बड़ा ऑपरेशन हो सकता है कांग्रेस के अंदर, जिसके अंदर की बहुत बड़े बदलाव किए जा सकते हैं। हरियाणा का जो विधानसभा चुनाव हुआ उसमें जो परिणाम आए, जिसके अंदर कांग्रेस को सैंतीस सीटें मिली और कांग्रेस हरियाणा का प्रमुख विपक्षी दल हुआ। सरकार बन चुकी है भारतीय जनता पार्टी की, मुख्यमंत्री बन चुके हैं, मुख्यमंत्री के साथ साथ वजीर बन चुके हैं और अब सरकार पूरी तरह एक्शन में है। लेकिन इंतज़ार दूसरी तरफ कांग्रेस का है कि कांग्रेस की तरफ से अभी तक विधायक दल का नेता तय नहीं हुआ, ये तय नहीं हुआ कि हरियाणा के अंदर विधानसभा के अंदर विपक्ष का नेता कौन होगा। दूसरी बात ये चल पड़ी थी कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान का विधानसभा चुनाव हारने के बाद, हालांकि मैंने अपने कई वीडियोस में कहा कि ये पहला चुनाव था जिसके अंदर कांग्रेस के किसी भी नेता ने नैतिक जिम्मेदारी नहीं ली। कुछ वीडियोस सोशल मीडिया पर चलने के बाद में, डिजिटल मीडिया पर चलने के बाद में ज़रूर कांग्रेस के जो प्रभारी हैं दीपक बाबरिया, वो ज़रूर आगे आए थे। लेकिन इनके अलावा अगर देखें, चाहे चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा हो, चाहे चौधरी उदयभान हो और कांग्रेस के तमाम और नेता हों, किसी ने नैतिक दायित्व इसका लेने की अभी तक भी हील हुज्जत नहीं पड़ती थी। अब महत्वपूर्ण बात आ जाती है जो मैं आपको बता रहा था कि कांग्रेस के अंदर बड़ा ऑपरेशन, और जो मैं आपको बता रहा था वो चिट्ठी जो महाराष्ट्र और झारखंड के लिए चली जिस पर सिग्नेचर थे कुमारी सैलजा के। केसी वेणुगोपाल भी राजनीति के अंदर, खासकर कांग्रेस की राजनीति के अंदर बड़ा नाम है, चाहे वो लोकसभा के चुनाव थे और चाहे फिर विधानसभा के चुनाव हुए, सभी चुनावों के अंदर जितनी भी चिट्ठियां चलती थी उन पर केसी वेणुगोपाल के हस्ताक्षर होते थे। हरियाणा प्रदेश के अंदर जब कांग्रेस चुनाव हारी, जब उसमें मंथन चल रहा है अभी, हालांकि मंथन कांग्रेस के लोग खुद कर रहे होंगे, वो उनका मंथन कौन से दौर तक पहुंचा ये तो कांग्रेस आला कमान या मंथन करने वाले नेता ही बता सकते हैं। लेकिन ये ज़रूर है कि जब बात चली थी कि कांग्रेस में हार के कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट्स रहे, कौन-कौन से फैक्टर बने, तो उसके अंदर कहीं नाम केसी वेणुगोपाल का भी चला था। दीपक बाबरिया, उसके अंदर चौधरी उदयभान, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, दीपेंद्र हुड्डा, इन तमाम नामों के साथ में एक नाम केसी वेणुगोपाल का भी आया था। और अब जब चिट्ठी चलती है जिसके अंदर की कांग्रेस के स्टार प्रचारकों के नाम है और उसमें जब कुमारी सैलजा का नाम जाता है तो फिर इस चर्चा को बल मिल जाता है कि हरियाणा के लिए कांग्रेस एक बड़े बदलाव के मूड में है।
दोस्तों, पिछले कई दिनों से एक चर्चा चल रही थी। चर्चा ये कि क्या कुमारी सैलजा को किसी बड़ी मेन स्ट्रीम में लाने की तैयारी है। चर्चाओं में यह भी था कि क्या कांग्रेस को हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष बनाया जा सकता है। कांग्रेस का जो विधायक दल का नेता अभी तक तय नहीं हुआ, उस पर कौन सा नाम सामने आ सकता है? क्या हरियाणा के अंदर जिस प्रकार से विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव में पूरी तरह से भूपेंद्र सिंह हुड्डा को फ्री हैंड दिया कांग्रेस आला कमान ने, क्या अब उसी प्रकार से फ्री हैंड रखा जाएगा और या फिर बदलाव होगा? क्या जिस प्रकार से कांग्रेस का संगठन नहीं बन पाया था पिछले दस साल में, जिसको लेकर के सबसे प्रमुख मानी गई कांग्रेस की गुटबाजी, उस सब कर कांग्रेस किसी बड़े ऑपरेशन की तैयारी में कांग्रेस आला कमान कोई बड़े ऑपरेशन की रूपरेखा तय कर चुका है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात आ जाती है कि दो महत्वपूर्ण पद हरियाणा के कांग्रेस के, एक हरियाणा कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और दूसरे हरियाणा विधायक दल के नेता, यानी कि जो हरियाणा विधानसभा में विपक्ष के नेता होंगे। चौधरी udaybhan के नाम पर कई बार चर्चा ये चल चुकी कि चौधरी udaybhan को जल्दी ही हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पद से मुक्ति दी जा सकती है और उनके स्थान पर नया चेहरा आ सकता है, जिस पर नाम चला था कुमारी सैलजा का। लेकिन अब जब केसी वेणुगोपाल के स्थान पर कुमारी सैलजा के हस्ताक्षर वाला पत्र जारी होता है तो फिर राजनीतिक गलियारों में एक नई चर्चा चल पड़ती है कि कुमारी सैलजा को क्या हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पद मिलेगा और या फिर कोई उससे भी बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। उसके बाद महत्वपूर्ण बात आ जाती है कि क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जिनके की हरियाणा में सैंतीस में से लगभग इकतीस बत्तीस विधायक जिनके समर्थक हैं, क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा को कांग्रेस आला कमान इतनी आसानी से इग्नोर कर सकेगा या करेगा? क्योंकि दोनों बातों में यहाँ भी बात आएगी, इग्नोर करना और फिर इग्नोर कर पाने की स्थिति में खुद को पाना। ऐसे हालात में जबकि हरियाणा के कांग्रेस के संगठन पर बड़ा जो आधिपत्य है वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ग्रुप, ग्रुप का है। कांग्रेस के जो विधायक हैं उसके अंदर जो बड़ा आधिपत्य है, जो बड़ी संख्या है, वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समर्थकों की है। ऐसे में क्या मैं जो आपको कह रहा था कि क्या पूरी तरह से इग्नोर कर पाना भी कांग्रेस आला कमान के लिए आसान होगा? और जो कांग्रेस बड़ा ऑपरेशन अगर हरियाणा के लिए सोच रही है तो उसके अंदर फिर कौन-कौन से पार्ट्स चेंज करने की बात चलेगी, कौन-कौन से पार्ट्स नए डालने की या किन-किन की मेंटेनेंस की बात आएगी? क्योंकि जब ऑपरेशन होते हैं, जब सर्जरी होती है तो उसके अंदर ये तमाम सब कुछ हुआ करता है। और अब जब महाराष्ट्र और झारखंड का चुनाव जो कि 20 नवंबर को हो जाना है और जिसके परिणाम 24 नवंबर को आ जाएँगे, उसके बाद में ये सारे ऑपरेशन होंगे या उससे पहले भी कुछ हो सकता है? क्योंकि हरियाणा विधानसभा का सत्र भी है लगभग 18, 15, 18 नवंबर के आसपास। क्या उससे पहले हरियाणा को कांग्रेस का जो विधायक दल का नेता यानी कि हरियाणा विधानसभा का विपक्ष का नेता मिल जाएगा और या फिर उसके लिए भी इंतजार होगा? ये बहुत सारी बातें हैं और ये बहुत सारी बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें कि मैंने आपसे कहा कि कांग्रेस क्या हरियाणा के अंदर किसी बड़े ऑपरेशन के मूड में है, उसके अंदर कौन-कौन से बदलाव हो सकते हैं।
आपसे हमारा हम भी यही सवाल करके चल रहे हैं कि क्या कुमारी सैलजा को हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पद की कमान मिल सकती है और फिर या उन्हें राष्ट्रीय संगठन में कोई और बड़ी ओहदा मिल सकता है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा कांग्रेस विधायक दल के नेता बन सकते हैं और या फिर उनके स्थान पर विपक्ष के नेता के तौर पर अब कांग्रेस का विधानसभा के अंदर नेतृत्व कोई और चेहरा करेगा। जो अगर कांग्रेस हरियाणा के अंदर जिस प्रकार की अगर बात चल रही है, बदलाव या जिस प्रकार से एक बड़े ऑपरेशन, बड़े सर्जिकल की तैयारी में है, तो उसके अंदर और कौन-कौन से बदलाव हो सकते हैं, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।